RADAR का फुल फॉर्म होता है radio detection and ranging. Radar का इन्वेंशन टेलर और लियो यंग ने ईयर 1922 में किया था। देखिए, RADAR एक ऐसा सिस्टम होता है जिसको हम किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, हाइट, डायरेक्शन और स्पीड कैलकुलेट करने के लिए यूज़ करते हैं। साथ ही हम RADAR को वेदर फोरकास्टिंग यानी कि मौसम का पूर्वानुमान लगाने के लिए भी यूज़ करते हैं। इसकी हेल्प से हम किसी भी एरोप्लेन, शिप, व्हीकल या मिसाइल की स्पीड, पोजीशन और डायरेक्शन का इजीली और एक्यूरेटली पता लगा सकते हैं। देखिए, RADAR के जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो हैं मैग्नेट्रॉन, एंटीना, एक कंप्यूटर और एक डिस्प्ले स्क्रीन। इनमें से ये जो मैग्नेट्रॉन है ये रेडियो या माइक्रोवेव्स को प्रोड्यूस करता है, जिन्हें RADAR में लगे एंटीना की हेल्प से एक फिक्स टाइम इंटरवल के बाद सभी डायरेक्शंस में ट्रांसमिट किया जाता है। RADAR के अंदर जो एंटीना होता है उससे रेडियो या माइक्रोवेव्स को ट्रांसमिट भी किया जा सकता है और रिसीव भी किया जा सकता है। अगर हवा में कोई भी ऑब्जेक्ट है, जैसे कोई एरोप्लेन, तो ये रेडियो या माइक्रोवेव्स उससे टकराती हैं और टकराकर वापस लौटती हैं। टकराकर वापस आने वाली इन रेडियो या माइक्रोवेव्स को RADAR में लगे एंटीना की हेल्प से रिसीव कर लिया जाता है। अब एक कंप्यूटर की हेल्प से इन रेडियो वेव्स को टकराकर वापस आने में लगे टाइम को मेजर कर लिया जाता है। अब हमें इन रेडियो वेव्स की स्पीड पता होती है। ये स्पीड होती है three into ten raise to power eight metre per second. तो जब हम इस स्पीड को मल्टीप्लाई करते हैं उस टाइम से जो रेडियो या माइक्रोवेव्स को उस एरोप्लेन से टकराकर वापस आने में लगा, तो इससे हमारे पास उस एरोप्लेन की RADAR से डिस्टेंस आ जाती है। साथ ही RADAR में लगा एंटीना कंटिन्यूअसली चारों तरफ घूमता रहता है। अब जिस डायरेक्शन में हवा में कोई भी ऑब्जेक्ट होता है उस डायरेक्शन में ट्रांसमिट होने वाली रेडियो वेव्स उस ऑब्जेक्ट से टकराकर वापस आ जाती हैं। अब एक कंप्यूटर की हेल्प से डिस्प्ले स्क्रीन पर इन रिफ्लेक्टेड रेडियो वेव्स की मैपिंग करके हम उस मूविंग ऑब्जेक्ट या एरोप्लेन को स्क्रीन के ऊपर एक ब्राइट डॉट की फॉर्म में देख सकते हैं और इस तरीके से हमें डिस्प्ले स्क्रीन पर उस मूविंग ऑब्जेक्ट की पोजीशन और डायरेक्शन पता लग जाती है। देखिए, RADAR की खास बात यह होती है कि इसकी हेल्प से हम धुंध, बारिश या अंधेरे के अंदर भी किसी भी मूविंग ऑब्जेक्ट की स्पीड, पोजीशन और डायरेक्शन को ईजिली और एक्यूरेटली कैलकुलेट कर सकते हैं। RADAR को हम mainly aircraft traffic control, anti missile system या समुद्र के अंदर शिप्स के नेविगेशन या वेदर फोरकास्टिंग के लिए यूज करते हैं।